हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने मेडिसिनल सीरीज़ का Part 2, यानी कि इससे पहले वाला जो पार्ट था उसमें हमने समझा था कि आप किसी भी दवाई को उसके पैकेजिंग से देख से कैसे पहचान सकते हैं। मतलब अगर मैं सिंपल आपको यहाँ दिखाऊं तो मान लो कोई भी हमारी दवा है, जैसे आपको यहाँ दिख रहा होगा, तो ये हमारी क्या है, दवा का रैपर वगैरह आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर दिख रहा होगा। तो इन दवा को आप इनका ये रैपर देख के सिर्फ, जैसे ये एग्जाम्पल के लिए देखो, ये बीटामीथासोन है, तो आप क्या कर सकते हो कि सिर्फ इस वाले डब्बे को, कोई भी डॉक्टर आपको दवा देता है तो इस तरह का आपको मिलता है पूरी पैकेट या टैबलेट, तो इस पीछे वाले पर्चे को पढ़कर आप किसी भी दवा के यूजेस को समझ सकते हो कि भाई ये दवा हमारी कैसे काम आएगी और क्यों काम आएगी। मतलब सिर्फ आपको क्या करना है, ये पीछे का ये वाला नाम पढ़ना है और आप इस दवा की पूरी की पूरी कुंडली जान जाओगे कि ये हमारी कैसे और क्या काम आती है, ठीक है। बाकी ये जो सीरीज़ का फ़ायदा क्या होने वाला है, तो जैसे आपको बताया कि आपको डॉक्टर वगैरह से कहीं भी आपको दवा लेनी पड़ती है, तो कई केस में क्या है, जैसे मेडिकल पे आप लेने गए तो मेडिकल वाला कह देता है भाई ये वाली नहीं है, इसकी जगह कोई दूसरी दे देता हूँ मैं। या मान लो कई केस में कुछ मेडिकल वाले ऐसे होते हैं जो गलत दवा भी दे सकते हैं। तो अगर आपको एक छोटी मोटी बेसिक नॉलेज है, मैं नहीं कह रहा कि आप परफेक्ट एकदम डॉक्टर बन जाओगे, लेकिन अगर आपको ऐसा एक बेसिक लेवल बेसिक नॉलेज है तो आप कहीं भी इमरजेंसी में किसी के काम आ सकते हो, गलत दवा लेने से बच सकते हो और बाकी तो बहुत लोगों के आप हेल्प आ ही सकते हो, ठीक है। तो इस सीरीज़ में हमने क्या किया था कि अपने फर्स्ट पार्ट में कवर कर लिया था जो भी हमारा होना था, वहाँ पर हमने पाँच सफिक्स के बारे में बात की थी। अब इस वीडियो में भी हम आने वाले आठ पाँच सफिक्स के बारे में बात करेंगे। तो पहले थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रो समझ लो कि ये चीज़ हमारी क्या कैसे थी, और एक एग्जांपल देके मैं आपको समझाऊंगा जो मैंने तब दिया था आपको। तो जैसे एग्जांपल के लिए मान लो कि एक हमारी टैबलेट है सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ठीक है। तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन जो हमारी यहाँ पर आपको टैबलेट दिख रही होगी, इसमें हम क्या करते हैं, जैसे इस वाले नाम को, ये जो इसका साल्ट नेम होता है, इसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। मान लो यहाँ का आ गया एक, यहाँ आ गया, तो ये हमारा दो पार्ट्स में जा रहा है, एक आ रहा है सिप्रो प्लस एक हमारा आ रहा है यहाँ फ्लॉक्सासिन। तो जो हमारा स्टार्टिंग वाला टर्म होता है इसको हम बोलते हैं प्रीफिक्स, क्योंकि ये प्री मतलब होता है आगे का, और जो लास्ट का होता है इसको हम बोलते हैं सफिक्स, सफ मतलब होता है आखिरी वाला टर्म जो होता है। तो इस सफिक्स से हम किसी भी दवा को पहचान सकते हैं। अब जैसे जो फ्लोक्सासिन है ये हमारा as a anti bacterial drug काम करता है, जो बैक्टीरिया से होने वाली बीमारियों से हमको बचाता है। अब ये सिप्रोफ्लॉक्सासिन हमको जो आई फ्लू हो रहा था बैक्टीरिया की वजह से, उससे हमको बचा रहा था। अब इसी की तरह और ड्रग जैसे सिप्रोफ्लॉक्सासिन है, इसी की तरह ओफ्लॉक्सासिन नाम की भी एक ड्रग आती है हमारी। फिर यहाँ पर और भी हमारी आती है मिथॉक्सफ्लॉक्सासिन। तो ये जो भी हमारी दवा है ना, जिसकी लास्ट में फ्लॉक्सासिन आती है, वो हमारी एज ए एंटीबायोटिक काम करती है और जो भी बीमारियां हमें किसी बैक्टीरिया की वजह से होती है उनसे हमको बचाती है। तो यहाँ पर आपने ये जाना कि हम किसी भी दवा के बैक नेम यानी कि जो उसका एंड नेम है उसको देखकर ही हम उस दवा के बारे में पहचान सकते हैं। चलिए, तो अब हम यहाँ पर अपने पांच सफिक्स के बारे में समझते हैं और ये आपको लास्ट में जहाँ भी देखेंगे आप उन दवा के यूजेस के बारे में समझ जाएंगे। तो पहला हमारा यहाँ सफिक्स आता है माइन। तो जो कोई भी हमारी दवा जिसके लास्ट में आपको ये माइन वर्ड लिखा हुआ मिल जाए, जैसे यहाँ आपको दिख रहा होगा फेनेरामाइन, क्लोरफेनेरामाइन और यहाँ पर फिनाइल प्रोपेल अमीन। तो यहाँ पर भी आपको माइन वर्ड एम आई यानी यहाँ पर अमीन एक तरह से बोल सकते हैं, या तो A M I यानी ये लिखा दिख रहा होगा। तो जहाँ भी आपको कोई भी दवा ऐसी मिले जिसके लास्ट में ये लिखा हुआ है, वो समझ लेना कि वो दवा आपके लिए एलर्जी में काम आती है। आपको जब सर्दी जुकाम हो जाती है, स्नीजिंग में काम आती है, जब बहुत ज़्यादा नाक बह रही हो, रनिंग नोज़ हो गई, इची नोज़, जब खुजली वगैरह थोड़ी होने लगती है, आँखों में पानी आ रहा हो या इची थ्रोट्स, आपके गले में खुजलाहट हो रही हो, तो उन सब कामों में हमारे ऐसी दवा काम आती है जिसके लास्ट में माइन वर्ड लगा होता है, ठीक है। तो ये पहला वाला सफिक्स आप समझ गए होंगे, ठीक है, आपको याद भी रहेगा, आप इस तरह याद कर सकते हो। सेकंड है, जिन भी दवा के लास्ट में आपको सन वर्ड यानी कि एस ओ एन ई यहाँ पर ये लगा हुआ मिल जाएगा, समझ लेना कि ये एज आपकी क्या है एंटीबायोटिक की तरह काम करेगी, मतलब आपको बीमारियों में बचाएगी एलर्जी वाली, यानी कि जो ऐसी बीमारियाँ जैसे एलर्जी होती है या अर्थराइटिस है, इन्फ्लामेशन में सबसे ज़्यादा आपकी हेल्प करेगी, स्किन कंडीशन, अस्थमा हो गया या किडनी प्रॉब्लम हो गई, तो ऐसी सिचुएशन में आपकी जो ऐसी दवाइयाँ हैं जिनके लास्ट में सन वर्ड लगा हुआ है ये आपके काम आएंगी। एग्जाम्पल के लिए जैसे हमारा डेक्सामीथासोन हो गई या यहाँ पर बीटा मिथासोन हो गई, तो ये हमारी दवाइयाँ एज अ इन्फ्लामेशन को कम करती हैं। आपको किसी भी चीज़ से एलर्जी वगैरह होती है तो उसमें आपके कम की जाती है। अब ये वाली जो बीटा मिथासोन है ये कई केस में जो है आई फ्लू में भी एक दो लोग दे रहे थे। ऐसा इसलिए दे रहे थे क्योंकि आंखों में जैसे वायरस बैक्टीरिया की वजह से कुछ एलर्जी टाइप भी इसको इन्फेक्शन बोल सकते हैं। आप एलर्जी की जगह यहाँ पर अगर इन्फेक्शन लिख लोगे तब भी ये बात हमारी चल जाएगी। तो इन्फेक्शन में ये वाली दवा काम आ रही थी। अब आई फ्लू एक्चुअल में एक तरह का इन्फेक्शन ही था जिससे आँख लाल हो रही थी और आँख का आ जाना हो जाता था, तो उस केस में ये वाली दवा हमारी काफ़ी ज़्यादा मदद कर रही थी, हमारी हेल्प कर रही थी। तो जहाँ भी वर्ड आपको मीथासोन मिल जाए यहाँ लास्ट में, वो समझ लेना कि वो दवा एज अ इन्फेक्शन के लिए आपके काम आएगी। एग्जाम्पल जैसे डेक्सामीथासोन या मीठा मीथासोन हो गई।
अगर हम बात करें
अपने तीसरे सफिक्स के बारे में तो ये हमारा आता है स्टरॉन। इसकी जगह यहाँ पर आप ये लिख देना, ये हमारा होता है सेट्रॉन होता है, यानी कि यहाँ एस टी आर ओ एन ये हमारा सेट्रॉन होता है। तो जिन भी दवाओं के लास्ट में आपको ये सेट्रॉन वर्ड देखने को मिल जाएगा वो समझ लेना कि वो आपकी वॉमिटिंग वगैरह यानी कि जो पलटियाँ वगैरह लगती हैं उल्टियाँ, उसमें आपको मतलब बचाती है, उल्टियाँ रोकती है। और दूसरा नोजिया फीलिंग, यानी कि नोजिया वॉमिटिंग हमारी ऐसी बीमारी है जो एकदम जैसे गैस वगैरह बनती है, अजीब सी फीलिंग आती है और वॉमिटिंग उल्टियाँ होती हैं। तो इन बीमारियों को ठीक करने के लिए ऐसी दवाइयाँ काम आती हैं जिनके लास्ट में स्ट्रॉन लगा होता है। जैसे यहाँ पर ओंडासेट्रॉन हो गया और यहाँ पर आपका डोलोसेट्रॉन हो गया। यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी ओंडासेट्रॉन, ओंडासेट्रॉन होगी, यहाँ आपकी डोलोसेट्रॉन होगी। तो ये दवाइयाँ आपकी उल्टियों को और नोजिया यानी कि अजीब सी फीलिंग को क्या है, घबराहट वगैरह को रोकती हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया तीसरा सफिक्स। अब चौथे सफिक्स के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर आता है हमारा नीडाजोल, या आप यहाँ पर सिर्फ एजोल वर्ड भी समझ सकते हो। तो आपको बता कि जो एजोल वगैरह है ये एजा आपके आ, मतलब फंगल इन्फेक्शन से आपको हो जाता है, एंटी फंगल वाला। तो इन्फेक्शन यानी कि मेन हमारा क्या है कि जहाँ भी आपको एजोल वर्ड लिखा मिल रहा है आप समझ जाना कि ये आपके इन्फेक्शन को बचाने का काम करती हैं। तो जो भी वर्ड के लास्ट में आपको एजोल या नीडाजोल ये देखने को मिलता है वो आपके इन्फेक्शन बचाती हैं। एग्जाम्पल के लिए हमारे यहाँ आता है जैसे यहाँ मेट्रोनीडाजोल हो गया और यहाँ पर हमारा ऑर्निडाजोल हो गया। तो ये दोनों ही दवाइयाँ हमारी क्या कर रही हैं, हमारे इन्फेक्शन से बचा रही हैं। कौन कौन से इन्फेक्शन, स्टमक इन्फेक्शन हो गया या रोजेसिया इन्फेक्शन हो गया स्किन इन्फेक्शन हो गया, डेंटल एब्सेस हो गया, माउथ इन्फेक्शन हो गया या स्ट्रॉन्ग गम हो गया। तो अगर मुंह के अंदर कोई इन्फेक्शन हो जाता है उसमें हम इसका उपयोग कर सकते हैं, और पेट में कोई इन्फेक्शन है तब भी हम इसका जो है उपयोग कर सकते हैं। तो मोस्टली जो मेट्रो जो हमारे ये मेट्रोजेल है इसमें हमारा ये मेट्रोनिडाजोल पाई जाती है, ये आपके पेट में जब किसी के ज़्यादा दर्द हो या इन्फेक्शन हो तब इस दवा का जो है इस्तेमाल किया जाता है। तो अब हम अगर अपने पाँचवें सफिक्स के बारे में बात करें तो यहाँ आता है ग्लिप्टिन। तो जो ग्लिप्टिन हमारा है ये हमारा बेसिकली जैसे जो शुगर की दवाइयाँ है, यानी कि किसी का अगर शुगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसमें बचाने के लिए ये हमारे ग्लिप्टिन नाम के सारे आते हैं, यानी कि हमारे बॉडी में शुगर लेवल को कंट्रोल करती है। अब शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए कौन कौन सी दवाइयाँ, जैसे यहाँ एग्जाम्पल के लिए लीना ग्लिप्टिन हो गई या यहाँ सीता ग्लिप्टिन हो गई। तो ये हमारी लास्ट में आपको ग्लिप्टिन वर्ड देखने को मिल रहा होगा। तो ये ग्लिप्टिन जहाँ भी अब आपको ये दवा मिल रहा है जिसमें ग्लिप्टिन देखना मिलेगा, आप समझ जाना अरे भैया ये तो हमारी शुगर को कम करती है। तो बस नॉर्मली आप इन दवा को इस तरह देखकर पहचान सकते हो, ठीक है। तो यही हमारे आज के इस वीडियो में पांच सफिक्स के बारे में था। अब अगली वीडियो में हम और पाँच से छः सफिक्स के बारे में बात करेंगे। तो आई होप आपको ये सभी सफिक्स यानी कि इन सभी दवाइयों के बारे में पता लग गया होगा। तो बस आप एक एक बार रिवाइज कर सकते हो कि माइन नाम की दवाई हमारी एलर्जी या इन्फेक्शन में हमारी हेल्प करती हैं, और सोन भी हमारा एलर्जी इन्फेक्शन में ही हेल्प कर रहा है, जैसे बीटामीथासोन हो गया, और जो स्टेरॉन या सेट्रॉन हमारा है वो हमारी मतलब जो हमें उल्टियाँ वगैरह होती है उसमें हेल्प करता है, रोकता है। और नीडाजोल जो एजोल नाम के ये हमारे पेट इन्फेक्शन हो गया, क्योंकि ये एंटी फंगल होती हैं तो इन पेट मोस्टली स्टमक इन्फेक्शन के लिए हमारी काम आती हैं। और ग्लिप्टिन वाली हमारी ऐसी दवाइयाँ हैं जो अगर हमारी बॉडी में शुगर लेवल बढ़ जाता है तो उसको कंट्रोल करने में हमारी हेल्प करती है। तो आज की वीडियो में इतना ही। अब जो Part 1 है वो अगर आपने नहीं देखा हो तो उसको जाके आप देख लेना, उसमें भी हमने जो अपने स्टार्टिंग के पांच सफिक्स के बारे में बात की थी। तो अगर आपको ये सीरीज अच्छी लग रही हो तो इस वीडियो को आप लाइक करना और ये वीडियो आप अपने दोस्तों के साथ, अपने घर वालों के साथ जरूर शेयर करो, क्योंकि ये बेसिक नॉलेज आपको किताबों में या आपको नॉलेज क्लासों में नहीं मिलेगी, ये आपको यहीं मिलेगी, ऐसे ही चैनलों पर मिलेगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आगे इसको जो है नॉलेज को शेयर करते रहो। और Part 1 नहीं देखा हो तो वो जाके आप चेकआउट कर सकते हो। जो भी यूजफुल लिंक्स होंगी वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट सेक्शन में आपके लिए डाल दी जाएंगी। तो मिलते हैं हम आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ्रेंड थैंक यू, धन्यवाद। और आप अपना और अपनी फैमिलीज़ का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों। और अगली वीडियो आपको कौन से टॉपिक पर चाहिए ये आप कमेंट करके बता सकते हो।